हेलो फ्रेंड्स मैं संतोल दोशी इस्टन फांस दुबई आपका फिर से स्वागत करता हूँ जैसे कि मैंने पहले भाग में बताया था कि हमारी कमपनी इस्टन फांस दुबई सालाना का 36 पर्सेंट मुनाफा या आरोई कैसे देती है मैं आपको यह ग्राफिक्स के माध्यम से बताता हूँ अब हम देखते हैं अपने पास कितने इंवेस्टमेंट होने से हम कौन सी कमेडिटी इस्टन फांस को बेश सकते हैं तो देखिए अंदाजन अपने पास 34 लैट्स समझ के चलो इंवेस्टमेंट है तो इसके अंदर ओनियन है मैदा है वीट फ्लोर है और बनाना है इसके हर कंटेनर की किम्मत 6-9 लाग होती है तो आपको एक महने में चार कंटेनर बेजना है याने विकली वन कंटेनर तो महने के चार कंटेनर हो गए तो टोटल वैल्यू एक महने का इंवेस्टमेंट होता है आपका 36 लाग या 34 लाग तो यह होगी ओनियन मैदा वीट फ्लोर आप बनाने की इंवेस्टमेंगं जैसे आप दूसरे कमेडिटि फट्स ज्यादा सजीर एलड़े हो एसा कि हम क् इंवेस्टमेंट में कहां सी कमेडिटि आती है वह देखते हैं इसमें इस में पोकोनिट है राइस है और लेवन है लेमन चिली हो इसके का चालीस लाट से पैतालीस लाट बराब्दर बचेट और हायर साइड इंवेश्मेंट की जैसा हम जानते हैं नव्य लाट से एक क्रोर की जिसमें हम बासमती टाइप राइस जो है जिसकी किम्मत सो रुपए केजी या एक सुदस रुपए केजी की हिसाब से उती जैसा आप जानते हैं 29 मेट रिक्तन का एक कंटेनर होता है उसकी टोटल वैल्यू 19 लाग या 20 लाग से 25 लाग से तो उसका टोटल एक मैने का इंवेश्मेंट 90 लाट से वन कोरोर होता है तो इसके अंदर हम ज जितने वी आपकी इंवेश्मेंट हो इस सारी कम्यूडिटी ओइसीवी कम्यूडिटी आप सेलेक्ट करके भेज सकते हैं और हर एक कम्यूडिटी के ओपर फिक्स इंकम जैसे के आपने पहली बोलाए 36 परसेंट आपको आरो आपके हर इंवेश्मेंट पे मिलेगा